Hi everyone, welcome my channel Asha Saxena. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं घने बालों में UNDERARMS WAXING कैसे करें। और ये आप देख रहे हैं कितने घने बाल हैं और इन हेयर में हम वैक्सिंग करके आपको बताएंगे रीका वैक्स से। रीका वैक्स से वैक्सिंग किस तरह से करनी चाहिए इन घने बालों में। Till to end video watch करिए, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये देखिए मेरी क्लाइंट के दोनों अंडरआर्म्स में अलग-अलग डायरेक्शन में और अलग तरह के घने बालों वाले जो अंडरआर्म्स आपको दिखाई दे रहे हैं इस तरह से है। और ये सबसे पहले हम इनको क्लीन करेंगे। और ये अभी हमने आपको बताया था कि एस्ट्रिजेंट लोशन नहीं है, प्री लोशन है ये सारा कंपनी का। 450 इसकी एमआरपी है और काफ़ी अच्छा है। इससे सारी गंदगी पसीने के ज़रिए जो होती है या फिर डस्ट लग जाती है या फिर बहुत ज़्यादा पानी जैसा इन लॉन्ग हेयर में आता है तो उसको क्लीन करने का काम ये प्री लोशन जो हमने अभी कॉटन में लेकर वॉश किया है इन हेयर को, उसके काम आता है। ये देखिए उसके बाद में हम बताते हैं आपको ये रीका वैक्स है। रीका वैक्स ये बनाना वाला है, काफ़ी अच्छा है। इसमें 800 क्वांटिटी है, इसमें इतने ग्राम में काफ़ी सारा काम हम कर सकते हैं क्योंकि इसकी बिल्कुल पतली लेयर लगाते हैं। ये हमने वैक्स हीटर में अंडरआर्म्स के अकॉर्डिंग इसमें ये वैक्स निकाला हुआ है और वैक्स को कितना गर्म करना है वो हम बार-बार आपको बताना चाह रहे हैं। एक पतली जो आपने देखा अभी कि पतले रूप में थोड़ा सा दिखाई दिया ये वैक्स, इस तरह से हमको पिघालना है, उसको बहुत तेज़ गर्म नहीं करना है, तेज़ गर्म से स्किन जलने का डर रहेगा। और ये एक देखिए लगाने का तरीका देखिए आप, ये मेरे जो क्लाइंट के अंडरआर्म्स हम बता रहे हैं आपको, ये थ्री डायरेक्शन में हेयर हैं। इस अंडरआर्म्स के, इस हैंड के अंडरआर्म्स वाले हेयर थ्री डायरेक्शन में है और दूसरे हैंड के अंडरआर्म्स के हेयर जो होंगे वो फोर डायरेक्शन में है। ये देखिए इस तरह से हमने डायरेक्शन के अकॉर्डिंग वैक्स को अप्लाई किया है, पतली लेयर लगाई है और फिर पतली लेयर लगाने के बाद में आप देखिए तुरंत हमने अपोजिट डायरेक्शन में स्ट्रिप को खींचा है। एक बार फिर से देखिए, ये हमने पतली लेयर अंडरआर्म्स के हेयर पर लगाई है, अप्लाई किया है और ये डायरेक्शन के अकॉर्डिंग हमने किया। स्ट्रिप को बिल्कुल क्लीन लेना है, ये Beginners के लिए एक चेतावनी है। और क्लीन लेने के बाद में जैसे हमने उसको यूज़ किया तो हमने फोल्ड कर दिया और इस तरह से ये स्ट्रिप दोबारा काम में आ जाएगी। ये देखिए आप, अगर हम डायरेक्शन का ध्यान रखते हैं तो फिर एक ही बार में सारे हैवी हेयर भी रिमूव हो जाते हैं। ये दो डायरेक्शन में आपने देखा इतने सारे हेयर एक ही बार में निकल गए। अब ये थर्ड डायरेक्शन वाले हेयर जो हैं, थोड़े से इन हेयर का डायरेक्शन चेंज है, तो उसी के अकॉर्डिंग हमने ये वैक्स को अप्लाई किया है। और वैक्स को अप्लाई करने के बाद में देखिए हम अच्छे से प्रेस करेंगे, स्ट्रिप बिल्कुल क्लीन साइड में लेंगे और ये अपोजिट डायरेक्शन में हमने स्ट्रिप को प्रेस करके खींचा है। और आप देख रहे हैं कि सारे हेयर, इतने जो घने बालों वाले हेयर दिखाई दे रहे थे, बालों का आपने झुंड के रूप में जो देखा है, और एक ही बार में सारे हेयर जड़ से रिमूव हो गए। आप देख रहे हैं कि कोई भी हेयर दिखाई नहीं दे रहा है। और ये हम बताना चाहेंगे कि अगर एक दो हेयर रह गए हैं तो उसको अवॉइड ना करें और दोबारा से उस जगह पर वैक्स लगाकर उन हेयर को रिमूव करें। ये देखिए, ये करने का तरीका हमने step by step आपको एक्सप्लेन किया है। इस तरह से रीका वैक्स से घने बालों में अंडर आर्म वैक्सिंग करनी चाहिए। और ये हम स्टेप को दिखा रहे हैं बार बार कि कितने सारे हेयर एक ही बार में रिमूव हो गए, आप भी देख रहे हैं। और ये स्किन एकदम क्लीन दिखाई दे रही है। और यहाँ अब हम आ, ये देखिए आफ्टर लोशन इसको ले रहे हैं, इससे हम क्लीन करेंगे। पहले हमने बिफोर लोशन लिया था, अब आफ्टर लोशन ले रहे हैं। और इससे हम पानी नहीं लगाएंगे, कॉटन में लेकर इस तरह से स्किन को साफ करेंगे और बिल्कुल भी चिपचिपाहट नहीं होगी और अच्छे से बिल्कुल साफ हो जाएगा। ये देखिए आप, वैक्सिंग से जब हम हेयर रिमूव करते हैं कहीं के भी, तो वो फिर स्किन हमारी और भी फेयर दिखाई देती है, किसी तरह का कालापन नहीं होता है। इसलिए कालापन नहीं होता है क्योंकि ये वैक्स से स्किन एकदम नीट हो जाती है। ये एक हाथ के जो UNDERARMS WAXING हमने करके बताया है, अब दूसरे हैंड के जो अंडरआर्म्स हेयर आप देख रहे हैं किस तरह से हैं, ये झुंड के रूप में आपको दिखाई दे रहे हैं और डिफरेंट डायरेक्शन में हेयर हैं। ये डिफरेंट डायरेक्शन में लगभग फोर के करीब डायरेक्शन है इनके। सबसे पहले नीचे से ऊपर हेयर जा रहे हैं, साइड में जा रहे हैं दो साइड, और फिर ऊपर से नीचे आ रहे हैं। तो ये डायरेक्शन को देखकर हम इस तरह से वैक्स को अप्लाई करके इन हेयर को नीट करेंगे। ये देखिए, सबसे पहले हमने ये प्री लोशन जो लिया है उससे स्किन को साफ किया है।
और प्री लोशन से साफ करने के बाद में फिर उसी तरह का प्रोसीजर जो पिछले अंडरआर्म्स में हमने किया था उसी तरह से करेंगे। लेकिन दोनों के, दोनों हैंड के अंडरआर्म्स जो है, हेयर है, अलग-अलग तरीके से हैं, तो वो थोड़ा हमको देख कर ही करना चाहिए। ये Beginners के लिए विशेषकर बताना चाहेंगे कि सबसे पहले हेयर डायरेक्शन को जज करें और उसके बाद में फिर काम करें। ये देखिए, पहले हमने जो ऊपर से नीचे की साइड में हेयर आ रहे हैं उन हेयर पर हमने ये वैक्स को अप्लाई किया है। वैक्स की बिल्कुल पतली लेयर हम लगाएंगे। इसके अलावा स्ट्रिप को बिल्कुल क्लीन लेंगे, जिससे कि एक ही बार में वो सारे हेयर रिमूव हो जाएं। क्योंकि अगर हम एक ही जगह बार-बार स्ट्रिप को लगाते रहेंगे तो स्किन डैमेज होती है और ब्लड आने की भी संभावना होती है। इसलिए UNDERARMS WAXING विशेषकर अगर हमने ध्यान से किया है, हेयर के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग किया है, तो कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल ब्लड वगैरह की कोई संभावना नहीं बनती है। ये देखिए, एक ही बार में आपने देखा कितने घने बाल एक ही बार में स्ट्रिप में आ गए। और अब देखिए, ये आप देख रहे हैं कि इस तरह से ये कुछ हेयर जो बचे हुए थे ये अलग डायरेक्शन में है, तो बीच-बीच में जो थोड़े-थोड़े हेयर दिखाई दिए हैं उन पर हमने उसी डायरेक्शन के अकॉर्डिंग वैक्स को अप्लाई किया है, स्ट्रिप को प्रेस किया और फिर इस पर हम वैक्स लगाने के बाद में झटके से खींचेंगे। बहुत ज़्यादा प्रेस कर लेना चाहिए जिससे कि स्ट्रिप पर हेयर चिपक जाएं। और फ्रेंड्स, हम ये बताना चाहेंगे कि देखिए, यहाँ हमने ये फॉर्चुला बिल्कुल यूज एंड थ्रो वाला लिया है। आप स्टील का भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इस वैक्स में हम ये वुडन का ही यूज़ करते हैं, यूज एंड थ्रो, क्योंकि साफ़ करने का झंझट नहीं होता है। दूसरा, वैसे भी ज़्यादातर हम वुडन वाला ही करने लगे हैं क्योंकि इन्फेक्शन ना हो किसी के, इसलिए अगर हम स्टील का यूज़ करते हैं तो फिर डिटॉल वाले पानी से उसको वॉश कर लेना चाहिए। ये देखिए, अब अलग डायरेक्शन है यहाँ, ये बिल्कुल ग्रोथ इतनी हैवी है कि इसके बीच में भी अलग डायरेक्शन है, इसलिए बहुत ध्यान से इनको करना पड़ेगा। ये देखिए आप, आपने देखा कि एक डायरेक्शन में जो हेयर थे सारे आ गए और बीच में जो डिफरेंट डायरेक्शन में हेयर हैं उनको हम अब अलग से करेंगे। तो ये एक करने का प्रॉपर तरीका आपको डिटेल में हम समझा रहे हैं।
ये रीका वैक्स काफ़ी अच्छा है, स्मूथ है, फ्लेक्सिबल है। इसके अलावा इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं होता है। और ये बनाना का हमने जो लिया है फ्रूट का, ये काफ़ी अच्छा है और भी ज़्यादा मॉइस्चर ड्राई स्किन वालों को पहुंचाता है। तो इस वैक्स से कोई ड्राइनेस नहीं आती है स्किन पर, स्किन ग्लो करती है, सारा टैनिंग रिमूवल वैक्स है। ये देखिए मेरे क्लाइंट के अंडर आर्म्स एकदम चमकने लगे हैं और आप देख रहे हैं, पहले आपने एकदम ब्लैक डार्क कलर के देखे थे और अब भी बिल्कुल फेयरनेस के साथ में बिल्कुल गोल्डन आप देख रहे हैं कि किस तरह से स्किन उस रूप में हमको दिखाई दे रही है। तो फ्रेंड्स, विश्वास है आपको ये रीका वैक्स से GHANE BALON ME UNDERARMS WAXING का काम पसंद आया होगा। वीडियो अगर थोड़ा भी पसंद आता है, यूज़फुल रहता है, तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। और ये हमने वॉश करने का काम किया। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं बहुत जल्दी, तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। Okay, bye, thank you.